हेलो एवरीवन, राधे राधे जी, कैसे हैं सब? आपका स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज हम बनाएंगे बिना लहसुन प्याज के चार मसालों से भरवा बैंगन। ख़ास बात तो यह है कि बिना लहसुन प्याज के ही सिर्फ चार मसाले डाल करके इतने टेस्टी बैंगन की सब्ज़ी बन करके तैयार होएगी भरवा बैंगन। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है छोटे छोटे साइज़ के बैंगन ले लिए हैं, यानी 250 ग्राम पाइया मैंने बैंगन लिए थे। इसे अच्छे से मैंने धो करके सुखा लिया है। जो इसके ऊपर की डंडी के साथ होते हैं ना ये ग्रीन ग्रीन, इसे हमें क्या करेंगे, उतार देना है। हाथ से बहुत ही आसानी से उतर जाएंगे। ये देखेंगे मैंने हाथ से उतार दिया है एक बैंगन का। तो आप क्या करेंगे, सारे बैंगन का ही ऐसे ही उतार लेंगे। ये देखेंगे मैंने सारे बैंगन का उतार करके रख लिया है। अब इसे साइड पे रख देंगे। हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। पहले इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और डेढ़ चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर। फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर। सिर्फ यही मैंने चार चीज़ें डाली हैं इसमें और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको और कोई भी मसाला ऐड करना है इसके अलावा तो आप कर सकते हैं। मैंने सिंपल तरीके से बना रही हूँ, बिल्कुल सिंपल। मैंने इसलिए चार ही चीज़ें डाली हैं। चार ही चीज़ें डालने से बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होंगे। ये देखेंगे अब इसे क्या करेंगे, बैंगन को चीरा लगा लेंगे ऐसे। अगर जब आप बैंगन को चीरा लगाओगे तो उससे पहले हमें क्या करना होगा कि मसाला तैयार करके रखना होगा और तेल को भी अच्छे से गर्म करके रखना होगा, नहीं तो जो ये बैंगन है वो काले हो जाते हैं कट लगाने से। या तो पानी में आप डाल सकते हैं। अगर हम इसे पानी में डालेंगे तो ये गीले हो जाएंगे, इसलिए मैंने पहले से ही मसाला तैयार करके रखा था। अब इसे आप चाहे तो हाथ से चाहे तो चम्मच से इसका जो मसाला है इसमें भर सकते हैं। मैं इसमें चम्मच से भर रही हूँ, पर मुझे हाथ से ही भरना मसाला अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि हाथ से बहुत ही जल्दी भर जाता है, चम्मच से थोड़ी सी देर लगती है। देखेंगे मैंने हाथ से फटाफट से इसमें जो मसाला है वो भर दिया है। देखेंगे ऐसे ही सारे बैंगन हम भर करके तैयार कर लेंगे मसाले से। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, पाँच से दस मिनट में ये बन करके तैयार हो जाती है सब्ज़ी और बहुत ही टेस्टी लगती है, क्योंकि हम इस पर प्याज लहसुन वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे। देखेंगे सारे मसाला जो मैंने बैंगनों में भर दिया है। अब इसे हम क्या करेंगे, रख देंगे ऐसे ही भर के। अब लेंगे हम एक कोई भी फ्राई पैन, उसमें डालेंगे सरसों का ऑयल। सरसों के ऑयल में बहुत ही टेस्टी बनते हैं, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए सरसों के ऑयल में ही इसमें डालें और ऑयल अच्छे से गर्म कर लेंगे। ये देखेंगे ऑयल मैंने अच्छे से गर्म कर लिया, ज़्यादा गर्म था तो मैंने थोड़ा सा ठंडा कर लिया। फिर इसमें हम डाल देंगे इस एक एक करके सारे जो बैंगन है हमने भर के रखे थे वो डाल देंगे। और डाल करके क्या करेंगे, गैस को हम मीडियम कर देंगे मीडियम करने के बाद इसे हम क्या करेंगे, ढक करके, अगर हम जल्दी जल्दी पकाना है इसे तो ढक करके पकाएंगे। ये देखेंगे मैंने ढक के पकाए तो दो से तीन मिनट ही हुए थे, एक साइड से पक चुका है। अब इसे हम क्या करेंगे, जो इसकी साइड है वो चेंज कर देंगे ताकि जो ऊपर से भी अच्छे से ये पक जाए। ये देखेंगे सारी मैंने इसकी साइड चेंज कर दी है। अब फिर से इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट के बाद देखेंगे तो जो ये बैंगन है वो अच्छे से आप देख सकते हैं इनका कलर भी कितना अच्छा आ गया है, पर्पल पर्पल सा। अब इसे हम क्या करेंगे, फटाफट से निकाल देंगे। अगर नहीं निकालेंगे तो ये बहुत ही जल्दी जल जाते हैं। फटाफट से निकालेंगे। गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसे मैंने इसमें निकाल लिया है ताकि जो इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। ये हमारी भरवा बैंगन की सब्ज़ी बन करके तैयार है गाइस। आप भी रेसिपी ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगी। झटपट से बन करके तैयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। ख़ास बात तो ये है, हमने इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाले, प्याज, लहसुन वगैरह नहीं डाला, फिर भी ये बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हुई है। Thanks for watching.